हेलो स्टूडेंट, आज हम आपको साथ Zoology Privious Year यानी कि 2022 में सेकेंड सेमेस्टर में जो जो क्वेश्चन पूछे थे उस क्वेश्चन पेपर को दिखाने वाले हैं। यानी कि Zoology का जो पिछली साल यानी कि 2022 में नेक्स्ट यानी कि प्रीवियस ईयर जो पेपर हुआ था उसमें कौन कौन से क्वेश्चन आए थे, किस किस यूनिट से क्वेश्चन आए थे, उसके बारे में हम आज आपके साथ डिस्कस करेंगे। यानी कि यह BSc फर्स्ट सेमेस्टर की सेकेंड यूनिट का पेपर है, सेकेंड सेमेस्टर का जो प्रीवियस ईयर यानी कि एग्ज़ाम 2022 में Zoology का था, कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे उसी के बारे में हम आज आपसे डिस्कस करेंगे। तो जो आपका पेपर का नाम है वो क्या था, बायोकेमिस्ट्री एंड फिजियोलॉजी। ठीक, तो फिजियोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री के बारे में इसमें पूछा गया था। तो आपको पता है जो आपका क्वेश्चन पेपर है वो तीन सेक्शन में बनते हैं, यानी कि section A, section B, section C, जिसको आप खंड अ, ब, स के रूप में जानते हैं। जो आपका क्वेश्चन होता है वो 75 मार्क का होता है और उसके लिए आपको 3 घंटे की समय दी जाती है। ये सब चीज़ें तो आपको पता होगा। आइए बात करते हैं पॉइंट पे सेक्शन ए, यानी कि सेक्शन ए जो आपको 20 नंबर का क्वेश्चन देता है, यानी कि 20 अंक यहाँ से मिलते हैं। और सेक्शन बी से वहाँ से आपको लगभग 30 से 35 नंबर मिल जाते हैं, ठीक, और 30 नंबर शायद मिलते हैं। और आपको जो आपका नेक्स्ट यूनिट होता है यानी कि नेक्स्ट सेक्शन, सेक्शन होते हैं वहाँ से आपको 20 नंबर मिलते हैं। कुल टोटल आपको 70 नंबर, 75 मार्क के क्वेश्चन बनते हैं। तो आइए हम लोग पहले फर्स्ट यानी कि फर्स्ट सेक्शन में कौन-कौन से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, आइए बात करते हैं उन पे। ये जो पेपर है ये वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी के का पेपर है, जिसका सिलेबस अन्य सभी यूनिवर्सिटी से मैच करता है, यानी कि सभी यूनिवर्सिटी का सिलेबस सेम है। तो यह पेपर जो है ये वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी का है जो 2022 में हुआ था। तो इसमें सबसे पहले आपको डब्ल्यूबीसी के बारे में पूछा है, ठीक, नर्वस सिस्टम के बारे में पूछा है, हीमोग्लोबिन के बारे में पूछा है, प्लेसेंटा के बारे में पूछा है, कैप्सूल के बारे में पूछा है, कोएंजाइम के बारे में, विटामिन के के बारे में एंड कार्बोबोटलिज्म के बारे में पूछा है, ब्लड प्रेशर के बारे में, फैटी एसिड के बारे में। ये दो दो मार्क के क्वेश्चन 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं जो 20 नंबर का है। हमारे प्लेलिस्ट में Zoology के प्लेलिस्ट में लगभग हमने एक यूनिट या दो यूनिट कवर कर ली है। अगर आपके एग्ज़ाम अगस्त में है, 30 अगस्त को, तो हम 30 अगस्त तक, 30 अगस्त यानी कि लगभग हम लोग 10 अगस्त तक सारे जितने भी आपके यूनिट है 8 यूनिट को कवर कर देंगे। उस पर प्लानिंग हो चुकी है, उसके पीडीएफ नोट्स बनाए जा रहे हैं और उस पर जल्द ही रिकॉर्डिंग होगी और आपके जल्द ही सेकेंड सेमेस्टर के जो क्लास होंगे Zoology की वो अपलोड होने लगेगी। बॉटनी की सारी क्लासेस अपलोड हो चुकी हैं। प्रीवियस क्लास में यानी कि बॉटनी के पिछले लेक्चर में मैंने बॉटनी के भी जो भी Privious Year Question Paper थे उसको मैंने आपको दिखाया था, आपके साथ साझा किया कि बॉटनी का क्या-क्या क्वेश्चन था, कहाँ से पूछे गए थे। ठीक, सेकेंड सेक्शन आता है सेक्शन बी। सेक्शन बी जो पाँच नंबर का क्वेश्चन होता है, जिसमें आपको सात क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, जो टोटल थर्टी फाइव का होता है, और जो पहला था वो बीस, यहाँ से लगभग आपको फिफ्टी फाइव क्वेश्चन देखने के नंबर होंगे आपके, यानी कि पहला दूसरा सेक्शन मिला के फिफ्टी फाइव हो जाते हैं। यहाँ से आपको पूछा है describe the structure and function of liver. Liver के स्ट्रक्चर और फंक्शन के बारे में पूछ सकता है, पूछा था प्रीवियस ईयर में। फिर आपसे पूछा था लिपिड क्या होते हैं, लिपिड को मैंने अच्छी तरीके से पढ़ा रखा है, उसके क्लासिफिकेशन को भी बता रखा है, आप जा कर के लिपिड के सारे स्ट्रक्चर को और उसके सारे वीडियो को देख सकते हैं। फिर आपसे परासरण के बारे में पूछा, यानी कि आस्मो रेगुलेशन के बारे में, और इसके क्या-क्या एक्वेटिक और एनिमल में, यानी कि जो जलीय जीव, जीव हैं उसमें क्या किस प्रकार से आस्मो रेगुलेशन होते हैं, परासरण होते हैं, उसके बारे में आपको पढ़ दिया था। फिर describe the structure and function of skeleton muscles, यानी कि जो कंकाल पेशियां हैं उसके बारे में पूछा था आपसे। यूरिन अल्ट्राफिकेशन के बारे में पूछा था, यूरिन क्या होता है उसके अल्ट्राफिकेशन के बारे में। मोनोसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड, ये सारी चीज़ें मैंने पढ़ा रखी है। ठीक, फिर बताया था आपका डिजीज, ये भी चीज़ें आपको पढ़ा रखी है मैंने। डिजीज से पूछा था, यानी कि कौन किसकी कमी से कौन सा रोग होता है। फिर आपसे सीडलिंग सॉरी स्लाइडिंग फिलामेंट के बारे में पूछा है, यानी कि मस्कुलर कंट्रैक्शन थियरी के बारे में। जल्दी हम इन सब पे सारे वीडियो आपको प्रोवाइड कर देंगे। फिर आपको जो थर्ड सेक्शन है सेक्शन सी, इसमें आपसे पूछा है कार्बोहाइड्रेट, जो मैंने आपको पढ़ा रखे हैं। ठीक, प्रोटीन भी पढ़ा रखे हैं और फैट, इन सारे चीज़ों को आपको अच्छे से मैंने पढ़ा रखे हैं। आप इस वीडियो को जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, जूलॉजी के प्लेलिस्ट में सारे वीडियो अपलोड हैं। What is endocrine system, endocrine system यानी कि थायराइड ग्लैंड के और अंतःस्रावी ग्रंथियों के बारे में आपसे पूछा है। फिर पूछा था आपसे विटामिन्स के बारे में, विटामिन क्या होते हैं, वाटर सॉल्युबल और, और फैट सॉल्युबल, ये सब सारी चीज़ें मैंने पढ़ा रखी है अपने यूट्यूब पे, आपको प्लेलिस्ट में सारे वीडियो मिल जाएंगे। कोएंजाइम, कोएंजाइम भी लगभग आपका कवर हो चुका है, बस एक दो लेक्चर इसमें बचे हैं। तो जल्द ही हम आपके सारे वीडियो लेक्चर, अगर आपके अगस्त में एग्जाम है तो अगर आप अगस्त में एग्जाम देने जाने हैं तो आपको सारे वीडियो नोट्स प्रोवाइड हो जाएंगे, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जिनका एग्जाम जुलाई में है उनके लगभग हम चार से पाँच यूनिट कवर कर देंगे। ठीक, जल्द ही उस पर भी प्लानिंग की जा रही है, चार से पाँच यूनिट कवर कर दी जाएंगी अगर आप सेकेंड सेमेस्टर में हैं तो। ठीक।
तो चलिए ये पूरा स्ट्रक्चर रहा, यानी कि ये पूरी बातें हो गई किस पे, सेकेंड सेमेस्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे। स्टूडेंट और हम कुछ क्लासेस लेंगे, यानी कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की कुछ हम और क्लासेस लेंगे। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो आपके साथ हम साझा करेंगे कि कौन सी यूनिट से कौन-कौन क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है। ये Privious Year Question Paper था, यानी कि पिछली बार जब आपको पूछा गया था वो थोड़ा ईजी क्वेश्चन पूछा गया था। तो अब क्या पेपर का पैटर्न तो वही है, बट अब किस प्रकार से क्वेश्चन थोड़ा हार्ड पूछा जा सकता है तो उसके लिए आप तैयार रहिएगा, यानी कि बहुत हार्ड क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे। जो भी क्वेश्चन होगा मैं उसका आपको एक समरी, यानी कि कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप कह सकते हैं कि गेस पेपर आपको प्रोवाइड कर देंगे जूलॉजी और आप बॉटनी का। ये Privious Year Question Paper आप लोग सारे क्वेश्चन तैयार कर लीजिएगा, चाहे जूलॉजी का हो चाहे बॉटनी का। जूलॉजी बॉटनी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप तैयार कर लीजिए कि कौन-कौन से क्वेश्चन मिले थे, और जल्दी अब आपको गेस पेपर दे देंगे जिससे आपकी तैयारी और भी आसान हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। अगले लेक्चर में आपकी जूलॉजी बॉटनी की क्लासेस भी चल रही हैं फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर की, आप उसको भी देखते रहिए। और अगर आपके केमिस्ट्री का भी, केमिस्ट्री अगर आपने लिए हैं तो हम जल्द ही केमिस्ट्री का, वैसे तो केमिस्ट्री नहीं पढ़ाते, फिर भी उसके हम लोग जो है कि जो Privious Year Question Paper थे जो 2022 में कराए गए थे, कंडक्ट कराए गए थे यूनिवर्सिटी के द्वारा, उसके आपको हम नोट्स यानी कि उसका पीडीएफ दे देंगे, उसके नोट्स, उसके, अ, पेपर का, जिससे आप एक आइडिया लगा सकते हैं, एक अनुमान लगा सकते हैं कि क्वेश्चन कहाँ से पुटअप हो सकता है। तो ये रहा पूरा आपके क्वेश्चन पेपर के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके डेली के नोटिफिकेशन से मिलती रहे। और अगर आप बीएससी सेमेस्टर की किसी भी सेमेस्टर की तैयारी करना चाहते हैं तो सारे वीडियो लेक्चर वहाँ पे प्रेजेंट है हमारे प्लेलिस्ट में, आप वहाँ से ज्वाइन करके आप अपनी तैयारी को कंप्लीट कर सकते हैं।